सामने हो मंजिल, सामने हो मंजिल तो रास्ते ना छोड़ना, सामने हो मंजिल तो रास्ते ना छोड़ना, जो भी मन में हो वो सपना ना तोड़ना, जो भी मन में हो वो सपना ना तोड़ना। कदम कदम पे मिलेंगी मुश्किलें यहाँ, कदम कदम पे मिलेंगी मुश्किलें यहाँ, लेकिन सितारों को चुनने के लिए कभी ज़मीन मत छोड़ना। साथियों, आपका बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से pvrstudy. इन लाइनों के माध्यम से मैं आपको थोड़ा सा स्पष्ट कराना चाहता हूं कि लास्ट वाली लाइन का यही मतलब हुआ, सितारे चुनने के लिए ज़मीन मत छोड़ना आपके लिए, कि कोई भी कामयाबी बहुत जल्दी पाने के लिए किसी के शॉर्टकट बताए गए रास्ते पे नहीं जाना। जैसे लोग गलत काम कर बैठते हैं, घूस पात दे करके, अगर नौकरी की बात करें, करियर की बात करें, तो वो इसका मतलब ज़मीन छोड़ देते हैं वो, और फिर ज़मीन छोड़ने के बाद सितारे हाथ नहीं आते हैं, ज़मीन भी दोबारा हाथ नहीं आती। चलिए बढ़ते हैं आगे। ईमानदारी से सब कुछ करेंगे तो बेहतर होगा, बाकी और सब आप समझदार हैं। पिछली क्लास में हम लोगों ने डिजिट पढ़ लिया था और नंबर पढ़ लिया था। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो कमेंट करके बताइएगा, हो सकता है डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाए। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो, और अगर आपने ऐप में लिया होगा तो फिर आपको पूरी क्लास मिली होगी। चलिए आज हम बात करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर, यानी कि संख्याओं के प्रकार के बारे में। संख्याएं कितनी प्रकार की होती हैं, जहां से छूटा था उसके आगे बढ़ेंगे। देखिए साथियों, एक्चुअली जो संख्याएं होती हैं वो होती तो कई प्रकार की हैं, लेकिन हम यहाँ पर जो हमारे दैनिक जीवन में अधिकांश यूज होती हैं सिर्फ उन्हीं के बारे में पढ़ते हैं जितनी हमें ज़रूरत होती है। आप लिखिए क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर, इंग्लिश वाले लिख लें, हिंदी में लिख लीजिए संख्याओं, संख्याओं का वर्गीकरण या फिर प्रकार, वर्गीकरण ही लिख लो आप लोग। देखिए हम सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट नंबर के बारे में बात करेंगे। अगर इनको हम सिंपल और बिल्कुल बेसिक तरीके से वर्गीकरण करेंगे तो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो जो हमारे यूज का है मेन मेन, क्योंकि टाइम बहुत कम है, हमें वही पढ़ना है। तो साथियों नंबर एक इसमें फर्स्ट में जो हम लोग पढ़ेंगे, आप लिख लो नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर हिंदी में इसे बोलते हैं बच्चा प्राकृतिक संख्या। क्या बोलते हैं? प्राकृतिक संख्या। आखिर ये प्राकृतिक संख्या कौन से पक्षी का नाम है? भाई नेचुरल वर्ड सुन करके आपके दिमाग में कुछ पेड़ पौधा नदी पहाड़ पर्वत गड्ढा गुड्ढा कुछ याद आया? हाँ, मतलब जो प्रकृति ने बनाया है। अब देखो यहाँ पे समझो, नेचुरल नंबर एक प्रकार से ऐसे समझ लो कि वो नंबर जिसको इंसानों ने नहीं बनाया, मतलब आसमान से गिरी फिर कहाँ से आई, ये नेचुरल है। आप सभी ने सुना होगा कि शून्य की खोज भारत के द्वारा की गई थी, है ना, जानते हो?
कमेंट करके बताना। देखिए हम बात करने वाले हैं किसके बारे में, अब नेचुरल नंबर के बारे में। तो ऐसे ही समझ लो वो संख्याएं जिनको हम गिन सकते हैं, गिनती की संख्याएं नेचुरल नंबर कहलाती हैं। ये भी आप लिख सकते हो, ठीक है, कि गिनती की संख्याएं नेचुरल नंबर कहलाती हैं जिनको हम गिन सकें। अब कहोगे फिर हम गिन किसको नहीं सकते हैं? देखो बच्चा, जैसे अगर मैंने कहा पाँच तो आप पाँच को गिन सकते हो, अगर मैंने दो कहा तो आप दो को गिन सकते हो, एक को आप गिन सकते हो। अगर मैंने एक मार्कर लिया, मैं बोलूँ कितना है तो आप गिन के बता दोगे एक है। अगर मैं दो ले लूँ तो आप बता दोगे कि नहीं ये दो ही है, झूठ मत बोलो दो है। और अगर मैंने एक हाथ में एक और उठा लिया तो कहोगे ये तो गड़बड़ हो रहा है, सब बढ़ रहा है, एक एक तीन हो गया। मतलब आप गिन ले रहे हो ना। अगर मैं बोलूं कि मेरे हाथ में माइनस पाँच मार्कर है, अब तुमको कुछ दिख रहा है, लौक रहा है, कहाँ है माइनस पाँच? माइनस पाँच कहाँ है? अगर मैंने कहा कि हमारे हाथ में शून्य रुपया है, आपको कहीं दिखा रुपया शून्य हाथ में कहाँ है? नहीं ना। अगर मैंने कहा कि हमारे हाथ में एक पेन है, तब आपको गिन गिनती आएगी, आपको दिखेगा भी एक है। तो आप समझ गए ना, यानी वो संख्या जिसे हम गिन सकते हैं, एक प्रकार से प्रेजेंट कर सकते हैं किसी न किसी माध्यम से। बाकी माइनस की संख्याएं या फिर शून्य को हम कहीं दिखा नहीं सकते कि ये शून्य वस्तु है, ये शून्य फलाना चीज है, ऐसे नहीं बता सकते हो ना। देखो अब समझो आगे, इंग्लिश में इसको कैसे बोलेंगे, देखो natural number are known as counting number, natural number are known as counting number that contain the positive integer, that contain the positive integer. देखो भैया ये इंटीजर जो है ना, इसका मतलब है पूर्णांक, ठीक है, पॉजिटिव मतलब धनात्मक। इनका ये मतलब है कि जो प्राकृतिक संख्या है वो क्या है, एक काउंटिंग नंबर है, मतलब गिनती वाली संख्या है, गिनी जाने वाली संख्या है। दैट कंटेन पॉजिटिव इंटीजर मतलब जिसमें धन पूर्णांक शामिल होते हैं या फिर जो धन पूर्णांकों को अपने में शामिल करती है। तो चाहे तो इसको घुमा फिरा के चार लवर मिला के बोलो, चाहे सीधा सीधा बोल दो कि गिनती की संख्याएं प्राकृतिक संख्याएं कहलाती हैं, या फिर वह संख्या जिनको हम गिन सकते हैं वो प्राकृतिक संख्याएं कहलाती हैं। ये तुमसे कहीं नहीं पूछा जाएगा, बुढ़ा जाओगे कि प्राकृतिक संख्या क्या है। अगर आप कंपटीशन में आ गए हो, अगर आप अभी भी बच्चे हो तो हो सकता है कहीं पूछ लिया जाए। हाँ आपसे लेकिन ये पूछा जाएगा कि प्राकृतिक संख्या की शुरुआत कहाँ होती है, इसकी खत्म एंड कहाँ होता है। तो भैया वो प्राकृतिक संख्या की शुरुआत वन से होती है बबुआ, one two three four five dot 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 कहाँ तक, अनंत तक। ये इन्फिनाइट का चिन्ह, हम्म ऐसे लिखते हैं ना, इन्फिनिटी, स्पेलिंग सही है ना। ये क्या है, ये प्राकृतिक संख्या नेचुरल नंबर हो गया आपका। एग्जाम्पल में आप कुछ भी लिख सकते हो नेचुरल नंबर में। भैया ये भी क्या है, नेचुरल नंबर है, ये भी क्या है, नेचुरल नंबर है, ये भी क्या है, ये नेचुरल नंबर, सब नेचुरल नंबर है। लेकिन ध्यान रहे यहाँ पे कोई नंबर माइनस नहीं होनी।
माइनस हो गई तो वो नेचुरल नंबर नहीं रह गई फिर, है ना। कल्पनाओं की दुनिया में पहुंच जाओगे कि काश हमारी शादी हो गई होती और हमारे बच्चे हमारे पास बैठ के पढ़ रहे होते। अब कुछ लोग इस पे अजीब अजीब सा कमेंट करें, अरे भाई जिनकी नहीं हुई मैं उनके बारे में बोल रहा हूँ, जो पहले से ही झेल रहे हैं उनके बारे में बात नहीं हो रही। चलो अब देखो, इसके बाद अगला नंबर लिखो, होल नंबर। होल नंबर मतलब जानते हो? अरे ये W H O L E, whole मतलब पूर्ण संख्या। अब ये होल का मतलब कुछ और समझ रहे हैं लोग, देखो यहाँ पे समझो, whole number, whole number means पूर्ण संख्या। पूर्ण संख्या क्या होती है? देखिए यहाँ पे थोड़ा सा समझिए पूर्ण संख्या के बारे में। ये बहुत ही आसान है, ये प्राकृतिक संख्या का ही पड़ोसी है, दोनों का घर आसे पास में अगल बगल में, बस थोड़ा सा अंतर है। वो क्या है, जो दूरी है वो जीरो की है, किसकी? शून्य की है। तो इसको देसी भाषा में अगर हम बोलें तो प्राकृतिक संख्या के परिवार में जीरो को भी अगर शामिल कर दें तो ये बनी संख्याएं क्या होती हैं? पूर्ण संख्याएं होती हैं, क्योंकि ये अधूरे अधूरे से हैं, प्राकृतिक संख्या पूरी नहीं है, ये अधूरी अधूरी सी है प्राकृतिक। मतलब आप समझ रहे हो ना भाई, जीरो के बिना कितनी तक संख्या लिख सकते हो आप बताओ, कितने तक लिख सकते हो बिना शून्य के? ज्यादा आगे नहीं बढ़ पाओगे, आसमान में उड़ोगे, जमीन पे आ जाओगे, है ना। देखो समझने की कोशिश करो। तो पूर्ण संख्या समझ में आई है? इंग्लिश में जो मैंने बताया नहीं भाई, हिंदी में बताया हूँ, इंग्लिश में लिख लो। Whole number are known as non negative integer, whole number are known as non negative number. Non negative मतलब समझ रहे हो कि नहीं? अरे कहने का मतलब वही प्लस में है, पॉजिटिव है बस। होल नंबर में भी माइनस वाली संख्या नहीं आती है, ठीक है। And it does not include, it does not include any fraction और डेसिमल पार्ट। मतलब कि पूर्ण संख्या में कोई भी डेसिमल या फ्रैक्शन शामिल नहीं होता है। अगर वन अपॉइंट टू है तो कहो बच्चा का ये पूर्ण संख्या है, नहीं, नो। और फलाने कहता है कि ये इतना लिखा है जीरो दशमलव चार पाँच, ये पूर्ण संख्या है, ये भी नहीं है। सीधा सीधा कह रहा है कि whole number are known as non negative integer. कुल मिलाकर के अपने खोपड़ी में इतना बसा लो कि जो नेचुरल नंबर पढ़े हो वही ये भी है, इसमें सिर्फ और सिर्फ शून्य होता है, ये इतना अंतर है बस, यानी काउंटिंग नंबर ही होती है ये भी इसमें, लेकिन जीरो भी होता है।
समझ गए ना? जल्दी से आगे आगे बढ़ते रहो फटाफट, क्योंकि टाइम होने वाला, दस मिनट से ज़्यादा बड़ी ये वीडियो हम बनाएंगे नहीं। अगर आप इसे यूट्यूब पे देख पा रहे हो तो हाँ, अगर आपने इसे pvrstudy ऐप में लिया है तो आपको सीरियल से सारे वीडियो सीक्वेंस से मिल गए होंगे। जैसे एक खत्म होगा वैसे दूसरा चल जाएगा, तुरंत आपको कहीं खोजना नहीं है। और अगर आप सब्र बना के रखते हैं तो यूट्यूब पे भी हमारी वीडियो आएंगी, धीरे धीरे आती रहती हैं बीच बीच में, ये आप देखते रहो और पढ़ते रहो, ठीक है, पढ़ते रहो, आगे बढ़ते रहो। अगला है बच्चा इंटीजर, आप लिखो टाइटल फटाफट। अगला क्या है? इंटीजर। अरे इसको देसी भाषा में पूर्णांक बोलते हैं। वही पूर्णांक, वही पूर्णांक जो बच्चे ले आते हैं तो कोई इंटरव्यू लेता है तो कहते हैं हम तो पापा को पास कराने को बोले, पापा तो हमें टॉप कराती। समझ रहे हो ना? बिहार के एक टॉपर अभी ऐसे ही हुए थे हाल ही में। भाई कहोगे बिहार वाले गरियाएंगे, बेइज्जती कर रहा मेरा, लेकिन हकीकत है ये अपने देश की। तो उनको टॉप करा दिए। अब उनसे मीडिया वाले क्वेश्चन पूछने लगे, लो बताओ कैसे लिखी थी तुम, क्या आया था, कहाँ से आया था? तो बोली मैं तो पापा को पास कराने को बोली थी, ये तो टॉप ही कराती। हाँ, ऐसे नहीं करना, आप लोग पढ़े लिखे रहना। चलो, पूर्णांक क्या होता है सुन लो पहले इंग्लिश में, फिर मैं बताऊंगा उसका हिंदी में सोच विचार के। चलो सुनो, integer are the set of all whole number but it include a negative set of natural number also. ये दो स्टेप में थे, तीसरे में पहुंच गए। यानी कि जो होल नंबर होता है बच्चा जीरो से लेकर के ये आला फलाना वाला जो पढ़े हो ना अभी, ये अरे ये फोर था, ये इंटीजर में भी सब होते हैं, शामिल होते हैं सब, लेकिन इनकी नीयत थोड़ा और बड़ी हो जाती है। ये सभी माइनस नंबर को भी शामिल कर लेते हैं अपने में। ये माइनस का वन, माइनस का टू, माइनस का थ्री, डॉट डॉट डॉट। बात समझ में आई? जबकि नेचुरल नंबर में और जो होल नंबर था उसमें निगेटिव नंबर इंक्लूड नहीं थी, लेकिन पूर्णांक की बात करें तो ये सबको आपस में समेट लेते हैं। समझ गए ना? यानी सभी धनात्मक और सभी ऋणात्मक संख्याओं को पूर्णांक कहते हैं। हमारे समझ से तो यही हुआ। इंग्लिश वाले सुन लें, integer are the set of all whole number. Set मतलब एक समुच्चय, एक समूह समझ लो, ठीक है। But it include a negative set of natural number also. आगे लिखो, Z represent integer and the set of integer are Z equal. देखो कुल मिला के कहने का यह मतलब है भैया, इनको जो हम प्रदर्शित कर सकते हैं जेड से। जेड क्या है? इंटीजर पूर्णांक का सिंबल है। नेचुरल नंबर का जो सिंबल है वो एन है, याद रखना। लिख लो फटाफट, कहीं अगर नेचुरल नंबर लिखना तुम एन लिख दोगे मान लिया जाएगा। होल नंबर का सिंबल डब्लू है, अभी तक मैंने तीन पढ़ाया, तीनों का ये सिंबल है अलग अलग। तो फिलहाल आज की क्लास मुझे लग रहा बहुत बड़ी हो जा रही। अगली क्लास में हम पढ़ेंगे rational number, irrational number, odd number, even number, सारे नंबर पढ़ेंगे। देखना जरूर अगली भी क्लास। अगर मैथ सीखना है घर बैठे गारंटी के साथ सिखाएंगे। अगर आप रेगुलर सारी क्लासें देखेंगे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, फैला दो। अगर चाहते हो कि दो दो घंटे की बड़ी बड़ी क्लास हम चलाएं, ऐसे ही मैराथन क्लास, और आपका सब खत्म हो जाए। अपने सभी दोस्तों को शेयर करो, जबरदस्ती शेयर करो सबके पास। वीडियो के व्यूज लाखों में आने चाहिए हफ्ता के अंदर। देखो ये दस मिनट की क्लास ना दो घंटे की कर देंगे हम, प्रॉमिस कभी करते नहीं करते हैं तो उसे पूरा करते हैं। आज के लिए इतना ही। जितने भी साथी नए जुड़े हैं, फ्री पढ़ना चाहते हैं घर बैठे, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप इसे ऐप में देख पा रहे हैं तो ऐप में आपको पूरा कोर्स अच्छे से मिला होगा, सिस्टम से आप पढ़ते रहिए। ज़्यादा जानकारी के लिए नीचे नंबर चल रहा है, संपर्क करिए। बहुत बहुत thank you आप सभी को, दिल से शुक्रिया। मिलते हैं अगली क्लास में, आना जरूर।